बहुत समय पहले द्वारका नगरी में भगवान श्री कृष्ण का राज्य था। उनकी महिमा चारों दिशाओं में फैली हुई थी। वे योगेश्वर थे, देवताओं के पूज्य और महाबलशाली। परंतु एक बात जिसने श्री कृष्ण को सबसे अलग बनाया, वह थी उनकी मित्रता और करुणा। इस कहानी में हम जानेंगे कैसे भगवान श्री कृष्ण ने अपने बचपन के मित्र सुदामा के प्रति जो प्रेम और त्याग दिखाया, वह संसार के सभी रिश्तों में अनूठा उदाहरण है। कृष्ण और सुदामा की मित्रता गुरुकुल के दिनों से थी। गुरुकुल में रहते हुए दोनों ने साथ साथ अध्ययन किया, भोजन किया और गुरु के आदेशों का पालन किया। सुदामा गरीब ब्राह्मण कुल में जन्मे थे, जबकि कृष्ण राजा के घर के थे। लेकिन मित्रता में कोई भेदभाव नहीं होता और उनकी मित्रता दिनों दिन गहरी होती चली गई। समय के साथ कृष्ण द्वारका के राजा बन गए, जबकि सुदामा एक गरीब ब्राह्मण बनकर रह गए। उनका परिवार बहुत ही दयनीय स्थिति में था। कई बार उनके घर में भोजन तक नहीं होता था, परंतु सुदामा के दिल में कभी भी भगवान श्री कृष्ण के प्रति कोई शिकायत नहीं आई। वह जानते थे कि सच्चा मित्र वही होता है जो अपने मित्र के सुख दुख में बराबर होता है, चाहे परिस्थितियां कुछ भी हों। लेकिन सुदामा की पत्नी ने उनसे आग्रह किया कि वे अपने पुराने मित्र श्री कृष्ण से मिलें और अपनी दशा के बारे में उन्हें बताएं। सुदामा के पास न तो पहनने के लिए अच्छे कपड़े थे और न ही श्री कृष्ण के लिए कोई उपहार। फिर भी उन्होंने अपनी पत्नी के कहने पर भगवान से मिलने का मन बनाया। जब वह द्वारका के लिए निकले तो उनके पास कृष्ण के लिए मात्र चिवड़े, पोहे का एक छोटा सा थैला था, जो उनकी पत्नी ने बड़ी कठिनाई से जुटाया था। सुदामा संकोच में थे, परंतु उन्हें विश्वास था कि श्री कृष्ण उन्हें अपनाएंगे, चाहे उनके पास कुछ भी न हो। जब सुदामा द्वारका पहुंचे और कृष्ण के महल में कदम रखा तो श्री कृष्ण को अपने मित्र के आने की खबर मिली। भगवान श्री कृष्ण दौड़कर अपने मित्र को गले लगाने पहुंचे। उन्होंने सुदामा को महल के भीतर बुलाकर उन्हें सोने के सिंहासन पर बिठाया। यह देखकर सभी चकित थे कि द्वारका के राजा स्वयं योगेश्वर श्री कृष्ण एक साधारण ब्राह्मण को इतना मान दे रहे थे। कृष्ण ने सुदामा के पैरों को धोया और उनके साथ बचपन की यादें ताज़ा की। सुदामा ने संकोच से वह छोटा सा चिवड़े का थैला कृष्ण को भेंट किया। भगवान कृष्ण ने वह उपहार प्रेम से स्वीकार किया और कहा, यह उपहार मेरे लिए अमूल्य है, क्योंकि यह मेरे मित्र के हृदय से दिया गया है।
सुदामा ने अपनी गरीबी के बारे में एक शब्द भी नहीं कहा, परंतु कृष्ण सब कुछ जानते थे। जब सुदामा अपने घर लौटे तो उन्होंने पाया कि उनका टूटा फूटा घर अब एक भव्य महल में बदल चुका था। उनके पास अब अपार धन संपत्ति थी और उनका परिवार सुखी जीवन जीने लगा। यह भगवान कृष्ण का आशीर्वाद था, जिन्होंने अपने मित्र के बिना कहे ही उसकी दशा को सुधार दिया। यह कहानी सच्ची मित्रता, प्रेम और त्याग का एक अद्भुत उदाहरण है। श्री कृष्ण ने हमें यह सिखाया कि सच्चा मित्र वही होता है जो हमारे हर दुख और कठिनाई में हमारे साथ खड़ा होता है। इस कहानी से यह प्रेरणा मिलती है कि जीवन में चाहे जितनी भी कठिनाइयां आएं, सच्ची मित्रता, प्रेम और विश्वास से हर कठिनाई का सामना किया जा सकता है। इस कहानी से हम सीखते हैं कि जीवन में सच्चे रिश्तों का महत्व सबसे अधिक है। चाहे आपके पास कुछ न हो, लेकिन अगर आपके पास सच्चे मित्र हैं तो आप कभी अकेले नहीं होंगे। सुदामा और कृष्ण की कहानी हमें यह भी सिखाती है कि प्रेम और मित्रता किसी भौतिक वस्तु से नहीं, बल्कि दिल की सच्चाई से निभाई जाती है।